मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखिए। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2021 में नरक चतुर्दशी कब है, जानिए दिन व तारीख और पूजा विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन ये सब जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, नरक चतुर्दशी कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है और इसे नरक चौदस, रूप चौदस और रूप चतुर्दशी भी कहा जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार इस दिन मृत्यु के देवता यमराज की पूजा करने का विधान है। दीपावली से ठीक एक दिन पहले मनाए जाने की वजह से नरक चतुर्दशी को छोटी दिवाली भी कहा जाता है। नरक चतुर्दशी के दिन शाम के समय दिए जलाए जाते हैं और इस दिन भगवान यमराज की पूजा करके अकाल मृत्यु से मुक्ति और बेहतर स्वास्थ्य की कामना की जाती है। नरक चतुर्दशी भगवान यमराज की पूजन करने की विधि को भी जान लेते हैं। नरक चतुर्दशी के दिन प्रातःकाल सूर्य उदय से पहले स्नान करने का महत्व है। इस दौरान तिल के तेल से शरीर की मालिश करनी चाहिए। इसके बाद चिरचिरी के पत्ते को सिर के ऊपर से चारों ओर तीन बार घुमाएं। फिर नरक चतुर्दशी से पहले कार्तिक कृष्ण पक्ष की अहोई अष्टमी के दिन एक लोटे में पानी भरकर रखा जाता है। नरक चतुर्दशी के दिन इस लोटे का जल नहाने के पानी में मिलाकर स्नान करने की परंपरा है। मान्यता है कि ऐसा करने से नरक के भय से मुक्ति मिलती है। स्नान करने के बाद दक्षिण दिशा की ओर हाथ जोड़कर यमराज से प्रार्थना करें। ऐसा करने से मनुष्य द्वारा वर्ष भर किए गए पापों का नाश होता है। इस दिन यमराज के लिए तेल का दिया घर के मुख्य द्वार से बाहर की ओर जलाएं। नरक चतुर्दशी के दिन शाम के समय सभी देवताओं की पूजन करने के बाद तेल के दीपक जलाकर घर की चौखट के दोनों ओर, घर के बाहर व कार्य स्थल के प्रवेश द्वार पर रख दें। मान्यता है कि ऐसा करने से लक्ष्मी जी सदैव घर में निवास करती हैं। मित्रों, नरक चतुर्दशी 2021 में 4 नवंबर दिन गुरुवार को मनाई जाएगी और नरक चतुर्दशी के दिन अभ्यंग स्नान करने का शुभ मुहूर्त होगा छः बजकर छः मिनट से लेकर छः बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा, यानी स्नान करने की कुल अवधि होगी 28 मिनट।